आज का हमारा टॉपिक है autoclave. ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टरलाइजेशन से रिलेटेड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि कॉमनली आपको स्टरलाइजेशन के रिलेटेड ये चीज़ किसी ना किसी लैब में देखने को जरूर मिल जाएगी। Autoclave से क्या मतलब है? Basically an equipment in which pressurised steam is used for sterilization. Hot air oven में हॉट एयर हम यूज करते थे स्टरलाइजेशन के लिए, इसमें स्टीम यूज करते जो कि प्रेशराइज्ड है, ठीक है, मतलब कि प्रेशर से एक स्टीम क्रिएट हो रखी है जिसकी बहुत हाई पेनिट्रेशन है, एज अ स्टरलाइजेशन वो स्टीम यूज की जाती है। सो बेसिक फंडा है इसका। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने बताया था, स्टरलाइजेशन दो तरह की होती है, dry heat sterilization and moist heat. इसमें क्या है, स्टीम, स्टीम कैसे बनती है? जब पानी गर्म होता है उसके बाद तो भाप बनती है ना, तो मॉइस्ट हीट का जो एग्जांपल है वो हमारा autoclave होगा और ड्राई हीट का एग्जांपल होगा हॉट एयर ओवन। ये हम जस्ट पिछले वाली वीडियो में देख चुके हैं। Autoclave, so moist heat sterilization का ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको हमेशा ध्यान रखना। मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन जो है हमारी autoclave है। वैसे इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स आते हैं, बट अबव हंड्रेड वाली है वो मॉइस्ट हीट स्टरलाइजेशन, वो autoclave ही है। ये हम स्टरलाइजेशन की वीडियो में बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, होप आपको भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पता होगा। बढ़ते हैं autoclave के टॉपिक के बारे में आज। सो प्रेशर कुकर आपने देखा है, जस्ट सेम समझ लो autoclave होता है। जैसे जैसे उसमें पानी गर्म होता है प्रेशर कुकर में, उसके बाद क्या होता है, आ, अंदर हवा भी होती है थोड़ी और स्टीम भी क्रिएट होती है, जिसकी वजह से क्या होता है अंदर प्रेशर बढ़ता है। और फिर क्या होता है, जो कुकर की सीटी होती है वो बजने लगती है, मतलब ऊपर उठ जाती है प्रेशर से, जो अंदर हवा और वो हमारा स्टीम है वो बाहर निकलने की कोशिश करती है। सो, इस तरीके से क्या होता है, हमारा खाना पक जाता है उस स्टीम के कारण, जो कि अंदर स्टीम है। अगर आप एक प्रैक्टिस भी करना, जैसे आ, कुकर की सीटी हो कहीं, उसके पास अपना हाथ रखोगे ना, जब सीटी बजती है तो स्टीम होती है वो बहुत गर्म होती है, मतलब बहुत ज्यादा गर्म होती है। या गर्म पानी करोगे उसको ढक देना किसी ढक्कन से, उसके बाद हल्का सा साइड से जब वो उबलने स्टार्ट हो जाए उसके कुछ देर बाद हल्का सा ढक्कन साइड हटाना और अपना हाथ रखना उस स्टीम के आगे जो कि ऊपर भाप उड़ रही है, वो बहुत गर्म होती है। मैंने प्रैक्टिकली कर रखा है, सो थोड़ा एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ। सो सेम फंडा होता है, ठीक है, वो स्टीम इजीली पेनिट्रेट कर जाती है और हाई पेनिट्रेशन पावर होती है उसकी, इसीलिए क्या होता है इसमें टाइम होता है जो वो कम होता है as comparison to hot air oven. उसमें क्या होती है, जो हॉट एयर होती है उसकी पेनिट्रेशन पावर बहुत कम होती है। सो मिनिमम टाइम देने के लिए आर्टिकल्स के ऊपर मिनिमम हॉट एयर देने के लिए जो हमारा टाइम होता है वो two hours three hours based on temperature decide किया जाता है। जबकि हमारे autoclave की बात करें तो इसमें तो पंद्रह बीस, पंद्रह बीस मिनट, दस minute based on temperature, so कम टाइम है। क्यों? क्योंकि जो हमारी स्टीम होती है, प्रेशराइज स्टीम होती है, वो हाई पेनिट्रेशन रखती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना इसको। अब एक प्रिंसिपल की एक बात बताऊं तो सिंपल सी बात है कि जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होता है टेम्परेचर भी इंक्रीज होता है। ये बात ध्यान रखना, प्रेशर इंक्रीज होता है टेम्परेचर भी इंक्रीज होता है।
प्रिंसिपल की तरफ बढ़ते हैं। So water is boil at 100 degree Celsius. सबको पता है कि पानी गर्म कब होता है, उबलता कब है, 100 डिग्री पे। एक्चुअल में साइंटिफिक नजर से देखें तो होता क्या है, जब equal outside and inside vapour pressure हो जाता है, मतलब आउटसाइड जो प्रेशर है कुक अपने पानी उबलता है जब उसके आसपास का प्रेशर, मतलब कोई हम बर्तन में पानी गर्म करें तो उस बर्तन के थोड़ा सा आसपास के एरिया का प्रेशर और अंदर का प्रेशर जब सेम होता है तो पानी उबलना स्टार्ट हो जाता है। कब? जब हम उसको खुला ढक्कन करके पानी उबालते हैं तब वो 100 डिग्री पे होता है। But in a close chamber जब हम उसे ढक देते हैं, ठीक है, बेसिकली मैं अब autoclave के ऊपर आ रहे हैं डायरेक्ट। जब हम autoclave को ढक देते हैं उसमें तो खुला करके हम पानी उबालते नहीं, ये तो पूरा सील हो जाता है, उसके बाद हम उसको चलाते हैं। सो इन अ क्लोज चैम्बर क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज होता है। जब स्टीम है जो बन रही है 100 डिग्री के बाद वो ऊपर नहीं जाएगी तो क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा ना अंदर उसके, तभी तो कुकर की सीटी उठती है ऊपर क्योंकि प्रेशर इंक्रीज होता है। साथ ही साथ क्या होगा, टेम्परेचर ऑल्सो इंक्रीज होगा क्योंकि केमिस्ट्री का लो है कि प्रेशर इंक्रीज होगा तो टेम्परेचर इंक्रीज होगा। सो बेसिक फंडा क्या होता है, जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होता है अंदर गर्म होने के कारण तो टेम्परेचर इंक्रीज होता है, उसके कारण क्या होता है जब प्रेशर हमको रिक्वायरमेंट तक पहुंच जाता है जो हमें चाहिए 121 डिग्री सेल्सियस तक, तब तक क्या करते हैं हम उसको स्टीम बनाते रहते हैं। जब पहुंच जाता है वो तो autoclave में तो ऑटो कट सिस्टम होता है, उसके बाद क्या होता है पानी उस लेवल तक उबलना थोड़ा बंद कर देता है क्योंकि हमारे पे एक डिजायर्ड लेवल की स्टीम आ चुकी है, right. This steam has a very penetration power, इसकी पेनिट्रेशन पावर बहुत हाई होती है। When it touch the article it condense, जब ये किसी जो हमारे बर्तन रखे इसके अंदर autoclave के अंदर हमने ग्लासवेयर वगैरह उस उसके सरफेस को टच करती तो क्या करती है कंडेंस, ठंडी हो होने लगती है, मतलब कंडेंस होती है, जिसकी वजह से क्या होता है लेटेंट हीट प्रोड्यूस होती है। लेटेंट हीट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको याद रखना autoclave के रिगार्डिंग। लेटेंट हीट प्रोड्यूस होती है जो क्या करती है, जो हमारा ऑर्गेनिज्म होता है उसका प्रोटीन होता है ना उसको कोगुलेट कर देती है, ठीक है, उसे कोगुलेट कर देती है, जिसकी वजह से क्या होता है ऑर्गेनिज्म फाइनली किल हो जाता है और हमें हमारी स्टरलाइजेशन मिल जाती है। सो, ये था हमारा प्रिंसिपल, राइट। पार्ट्स की बात करें तो autoclave में सो, सबसे ऊपर हमारा होती है लिड, देन सेफ्टी वॉल्व होती है, डिस्चार्ज वॉल्व भी होती है जहां से हमारी एयर डिस्चार्ज होती है, ठीक है। ये हमको जो पीछे दिख रही है वर्टिकल autoclave है, ठीक है, वर्टिकल मतलब सीधा खड़ा हुआ है। अभी मैं टाइप्स की बात करूंगा। देन इंडिकेटर होता है, राइट, कॉमनली यही यूज होता है जब हम छोटी मोटी लैब की बात करें, वहां पे अभी आपको देखने को मिल जाएगा। प्रेशर गोज होती है जो कि प्रेशर मतलब प्रेशर 15 पाउंड प्रेशर पहुंच चुका है या नहीं, ठीक है। सो, और हम सेट करने के लिए हमारे प्रेशर के लिए नॉब्स वगैरह भी होती हैं, डिजिटल होता है तो उसमें बटन होते हैं, टच करके हम उसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। साइड में यहाँ पे हमें वाटर लेवल देखना पड़ता है क्योंकि इसमें पानी उबलता है ना तो पानी भरना चाहिए, हर बार पानी उबल के कम होता है तो थोड़ा हमें जब नेक्स्ट autoclave कर रहे हैं तो उससे पहले चेक कर लेना चाहिए कि पानी है नहीं है, तो यहाँ पे हमें इंडिकेशन मिलता है।
और ये है पैडल, यहाँ पे हम पैर रखते हैं, जैसे डस्टबिन होता है ना, पैर रख के खुल जाता है, तो हल्का सा अगर इसमें पैर रखेंगे तो ये लिड ऊपर आती है, पर उससे लिड अपने आप ऊपर नहीं आएगी क्योंकि टाइट हो रखा होता है ये। तो हम इसको स्क्रू की तरह घुमाते हैं, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज इसको इन, इन, इनको पकड़ के, तो वो थोड़ा ढीला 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 होता है, राइट। उसके बाद हम इसको पैडल करेंगे तो थोड़ा सा ऊपर उठता है और साइड हट जाता है। देन ये पूरा चैम्बर है हमारा, यहाँ कंट्रोल पैनल मैंने बता दिया, स्टीम रिलीज वाल्व होती है वहाँ पे, जिससे हम जो हमारी स्टीम होती है विद एयर वो भी बाहर निकल जाए, या हम जब रिलीज कर रहे हैं इसको, जब हमारा autoclave कंप्लीट हो गया तो हल्के से हम इसको ओपन कर देते हैं ताकि स्टीम बाहर आ जाए और जो अंदर का प्रेशर बाहर का प्रेशर इक्वल हो। अदरवाइज आपने सुना होगा कि कुकर फट जाएगा, फट जाता है अगर प्रेशर इंक्रीज ना हो, इसलिए कुकर की सीटी हम निकलने देते हैं। ये हमारे होते हैं पार्ट्स डिफरेंट। देन प्रोसीजर की बात करते हैं। First of all fill the water up to the mark in autoclave. तो हमें water level up to the mark रखना चाहिए। उसके बाद क्या कर सकते हैं हम, wrap all the material for sterilization, specially क्या हमारे ग्लासवेयर वगैरह उसको रैप कर लो। और हम यूज कर सकते हैं autoclave बैग जब हम डिस्कार्डिंग वेस्ट को autoclave करते हैं, जैसे ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट हो गया या इस आ, हमारे कोविड के सैंपल्स हो गए, इन सबको autoclave करने की जरूरत होती है सो दैट इसको स्टरलाइज कर सके ताकि इन्फेक्शन ना फैले, तो उसको ऑटोक्लेवेबल बैग में हम डालते हैं, उसके बाद स्टरलाइज करते हैं, ऐसे डायरेक्टली उसको प्लेस कर देना है autoclave के अंदर, राइट। सो और यहाँ पे एक और पॉइंट, जैसे हमारे टेस्ट ट्यूब वगैरह होती हैं या हमारे क्या कहते हैं पिपिट्स वगैरह होती हैं, इन, इनको हम जो माउथ होते हैं उन पे कॉटन का प्लग फंसा देते हैं सो दैट अंदर पानी ना जाए, मॉइस्चर गेन ना हो, वो बाद में क्या कर सकता है, कंटेमिनेशन दे सकता है जब हम टेस्ट करेंगे। देन क्या है, tightly close the autoclave lid, switch on the autoclave. उसके बाद हम टाइटली क्लोज कर देंगे लिड को, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये होती है स्क्रू, पहले यहाँ पे क्लैंप तरह होता है, मतलब एक तरह का सोच के लॉकिंग सिस्टम होता है, बहुत आ, तीन चार जगह बेस्ड ऑन autoclave कितना बड़ा है तो डिफरेंट डिफरेंट। उसके बाद हम इसको आ, हम रोटेट करके इसको और टाइट कर देते हैं। सो वही चीज़ है कि हमें यहाँ पे टाइटली क्लोज करना चाहिए अपने autoclave को। उसके बाद हम स्विच ऑन करते हैं हमारा autoclave, देन वेट करते हैं, वाटर बॉयल होगा। उसके बाद क्या होती है, जब हमारे मैनुअल होते थे पहले तो हमें हाथ से कुछ देर बाद एयर को रिमूव करना पड़ता था, ठीक है। उस वक्त क्या करते थे हम, जहाँ से एयर डिस्चार्ज होती है वहाँ पे हम एक वो लगा देते थे पाइप जैसी, और फिर उस पाइप को हम थोड़े से पानी के अंदर डाल देते थे। जब तक एयर निकलेगी तो क्या होगा, बबल्स क्रिएट होंगे। जब एयर कंप्लीट रिमूव हो जाएगी तो बबल्स बनना बंद हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल में लिखा, जैसे टायर जब पंचर होता था वो चेक करते ना, पहले हवा भर लेते हैं टायर के अंदर, फिर पानी में उस टायर को डिप करते हैं, जहां से पंचर होता है वहां से बबल्स उठते हैं, क्योंकि वहां से एयर रिमूव हो रही होती है। वही फंडा होता है, ठीक है। जब स्टीम निकलना स्टार्ट हो जाएगी तो क्या कहते हैं हम अपने जो हमारा टैप है, डिस्चार्ज टैप, उसको क्लोज कर देंगे। Close the discharge tap and allow to attain the required pressure. उसके बाद क्या होगा, स्टीम स्टीम होगी अंदर और पानी और उबलेगा, उसकी वजह से क्या होगा, हमको और प्रेशर इंक्रीज देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना प्रेशर इंक्रीज होता है उतना टेम्परेचर ही बढ़ेगा। हमें 121 डिग्री लेके जाना है इसको, 100 डिग्री पे पानी उबल जाएगा, बट अंदर प्रेशर बढ़ेगा, इसकी वजह से क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, ठीक है। देन क्या हम होल्ड करना है after the attaining desired temperature. यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज है, चाहे हॉट एयर हो चाहे कोई भी इक्विपमेंट इंस्ट्रूमेंट हो, टाइम जो हम बोलते हैं कि इतना टाइम होना चाहिए इतने टेम्परेचर पे, तो वो टाइम कब स्टार्ट होता है, जब उस लेवल तक पहुंच जाता है। जैसे मान लो 121 डिग्री हमारा टेम्परेचर है, तो 121 डिग्री जब पहुंच जाएगा उसके बाद हमारा 15 मिनट स्टार्ट होगा। ऐसा नहीं कि 121 जैसे चलाया तो तभी स्टार्ट हो गया, पाँच दस पाँच दस मिनट तो शायद इसको 121 डिग्री अटेन करने में लग जाए और उसके बाद पाँच दस मिनट और चलेगा, तो प्रॉपर स्टरलाइजेशन का टाइम उसको नहीं मिल पाएगा। तो क्या लिखा है, holding time start after the attaining desired temperature, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। <clears throat> देन आफ्टर कंप्लीशन, सेम जैसे हॉट एयर में हम उसको कंप्लीट होने के बाद उसको तुरंत नहीं खोल देते हैं, वैसे क्या करते हैं यहाँ भी after completion allow it to cool, so हम उसको allow it to cool to maintain equal pressure, so उसको हम ठंडा होने देते हैं। अगर हम अचानक खोल देंगे तो प्रेशर अंदर बाहर इक्वल नहीं होगा, तो वो डैमेज हो सकता है। देन पाँच से दस मिनट में ये कूल हो जाता है, पर फिर भी हमें थोड़ा और वेट करना चाहिए क्योंकि जो आर्टिकल्स होते हैं वो हमारे गर्म होते हैं, ठीक है। तो एक दिन मैंने गलती कर दी थी ये, जैसे हमारे टिप्स बॉक्स होते हैं, एक तो टिप्स आती हैं जो ऑलरेडी प्री फिल्ड आती हैं बाजार से, देन दूसरी होती है कि हमें बॉक्स ले ले और जो हमारी टिप्स हैं वो खुली ले लें, हमारे पॉलीथीन में आती हैं वो, फिर उसको हम एक एक करके लगाते हैं उसकी प्लेस में जो हमारा टिप्स बॉक्स होता है। उसके बाद स्टरलाइज करते हैं ताकि हमारे हाथ से कुछ बैक्टीरिया वगैरह उसको खराब ना कर दें। फिर उसको हम रखते हैं autoclave में, और वो मैंने ऐसी पकड़ ली कि बहुत टाइम हो गया बट वो गर्म थी तो हल्का सा मेरे हाथ में थोड़ा लगा, तो उसी में बता रहा हूँ कि थोड़ा टाइम रहने दो उसके अंदर ही, क्योंकि गर्म होते हैं आर्टिकल स्टार्टिंग में। ठंडे होने के बाद भी कुछ टाइम बाद क्या करना चाहिए, जो डिस्चार्ज टैप है उसको स्लोली स्लोली ओपन करो, सो दैट अगर स्टीम है तो वहां से वो निकल जाए, ठीक है, और अंदर एयर पहुंच जाए। मेन मकसद क्या है कि जो हमारा प्रेशर है वो इक्वल हो जाए और कोई गल, गलती ना हो, ठीक है। फाइनली ओपन द लिड, उसके बाद हम लिड को ओपन करके हमारे जो भी आर्टिकल है उसको उसमें से लेके उनकी प्लेस पे रखते हो जहां पे उनको रखना है। एप्लीकेशन, सो एप्लीकेशन क्या है इसकी, कहाँ का यूज कर सकते हैं, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे डॉक्टर जैसे हमारे दांत वगैरह निकालते हैं तो उसके बाद इक्विपमेंट होते हैं, पेट की सर्जरी वगैरह होती है, कहीं की सर्जरी, तो जो भी इंस्ट्रूमेंट उसमें यूज होते हैं उनके लिए हम इसको यूज कर सकते हैं, उनकी स्टरलाइजेशन के लिए, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए।
ऑटोक्लेवल प्लास्टिक कंटेनर, ठीक है, जो हमारे प्लास्टिक कंटेनर होते हैं। अब सिंपल प्लास्टिक, और मैंने बताया जो हमारे लैब के प्लास्टिक बने होते हैं वो किससे बने होते हैं, पॉलीइथिलीन या पॉलीप्रोपिलीन। सो ये वाले हम हमारे जो प्लास्टिक वेयर है वो autoclave में यूज कर सकते हैं, पर उनको रैप कर देना चाहिए सो दैट जब उनको बाहर निकालें हम तो हमारे हाथ से वो फिर से कंटेमिनेट ना हो जाए, या हम उसको स्टोर कर रहे हैं तो बहुत टाइम तक वहाँ रहने के बाद वो ख़राब ना हो जाए, तो रैपिंग होती है। दूसरा रैपिंग का एक और पर्पस होता है, जो हमारी स्टीम जा रही है वो क्या करती है, यूनिफॉर्मली उसके आसपास मेंटेन रहती है जब हम रैप करते हैं। देन तीसरा पॉइंट क्या होती है, उसके अंदर पानी नहीं जाता, ठीक है, जो वो हमारा पेपर होता है वो पानी को अवॉइड करता है, बट स्टीम उसके अंदर जाती है। तो ये कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से हम अपना रैप करते हैं उसको, राइट। जो हमारी प्लास्टिक ट्यूब्स हैं या पिपिट हैं या हमारी ग्लास की ट्यूब पिपिट है, उसको क्या करते हैं हम प्लग कर लेते हैं कॉटन प्लग से, सो दैट क्या हो उसके अंदर पानी ना जाए। सॉल्यूशन वाटर हम कहते हैं ना, ऑटोक्लेवल वाटर है ये, सो दैट उसको हम डिस्टिल वाटर की तरह यूज कर सकते हैं। देन बायो हजार्ड वेस्ट, जैसे ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट हो गया, हमने कुछ और कोई या टीबी का सैंपल या इन सब के जो भी हमारे कंटेमिनेट कर सकते हैं एनवायरनमेंट को, हमको उन सबको autoclave करके देन फिर डिस्कार्ड किया जाता है। देन ग्लासवेयर हो गया ऑटोक्लेवेबल रेजिस्टेंस। देन उसके बाद क्या होता है, culture media sterilization, one of the important thing है ये। हमारे कल्चर मीडिया बनते हैं, ब्लड अगार, न्यूट्रिएंट अगार, इन सबको स्टरलाइज करने के लिए हम यूज कर सकते हैं। टाइम एंड टेम्परेचर का रिलेशन है वही, अगर टाइम इंक्रीज हो रहा है तो टाइम इंक्रीज होने का कारण क्या है कि टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, और टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो टाइम डिक्रीज होगा, ठीक है। जो हमारा कॉमन होता है वो होता है 121 डिग्री सेल्सियस फॉर 15 मिनट, और यहाँ पे जो हमारा प्रेशर होता है वो होता है 15 पाउंड। पाउंड की जो यूनिट है एलबीएस के रूप में भी हम देखते हैं उसको, जैसे 116 होगा 116 डिग्री 30 मिनट्स के लिए, जब प्रेशर होगा हमारा 10 पाउंड होगा। यहाँ देखो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो टाइम डिक्रीज हो रहा है, और 20 पॉइंट्स यहाँ पे हमारा 20 पाउंड्स यहाँ पे हमारा टेम्परेचर वो हो जाएगा प्रेशर। 135 डिग्री अगर हमारा टेम्परेचर होगा, जैसे इंक्रीज टेम्परेचर होगा तो क्या हमारा हमारा पाउंड भी इंक्रीज हो रहा है 30 पाउंड, मतलब प्रेशर जैसे इंक्रीज होगा टेम्परेचर भी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, और जिसकी वजह से टाइम डिक्रीज होगा तो 3 मिनट हो सकता है ये, तो इसको आप याद कर सकते हो, right. Then types of autoclave, basically हमारे पास दो टाइप के autoclave है, हॉरिजॉन्टल जैसे कि आप शेप देख रहे हो इसकी ऐसे हॉरिजॉन्टल है, और वर्टिकल में ये इस तरीके से, ठीक है। सो, दूसरा पॉइंट है कि door open towards you. Horizontal क्या होता है, यहाँ से हम इसके एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं और इसके बाद यहाँ से खुल जाता है ये, तो ये हमारी तरफ खुलेगा, जिस तरफ बंदा खड़ा होगा उस तरफ खुलेगा। बट इसकी बात करें तो ये ऊपर की ऊपर से खुलता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पैडल है तो इसको हम प्रेस करें फिर हल्का सा ऊपर होगा और इसको साइड कर सकते हैं। तो बेसिकली अपवर्ड होता है और ये होता है टूवर्ड्स यू, जहाँ पे बंदा खड़ा होता है। ये थोड़ा सा कॉमन डिफरेंस है।
और एक और चीज़ है, जो हॉरिजॉन्टल होता है ना, वो लार्ज वॉल्यूम अगर स्टरलाइज करना हो हमें, कैपेसिटी लार्ज वॉल्यूम हमारी, और जहाँ पे स्मॉल वॉल्यूम है वहाँ पे हम वर्टिकल यूज करते हैं। तभी जो कॉमन लेबोरेटरीज है वहाँ पे ये देखने को मिलता है, ये बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में हमको देखने को मिल जाएगा। हॉरिजॉन्टल की बात करें, हॉरिजॉन्टल और क्या कहते हैं, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट। इसमें क्या होती है, जो एयर होती है ना वो नीचे से रिलीज होती है, नीचे से, क्योंकि एयर क्या होती है, भारी होती है और स्टीम हल्की होती है, तो वो नीचे आती है और यहाँ से वो रिमूव हो जाती है। सिंपल फंडा। यहाँ पे हमारा क्या होता है, नीचे स्टीम सब, एक, एक सेकेंड, ये देख रहे हो, यहाँ होता है पानी, ठीक है, तो पानी उबलता है, उसके बाद स्टीम ऊपर जाएगी, देन वो स्टीम ऊपर जाती है, यहाँ से स्टीम के साथ कुछ कुछ हवा भी जाएगी, और दूसरा जब हमने डोर ओपन किया इसका सामान रखने के लिए तो भी हवा एंटर करी है। जो हवा होती है ना उसको रिमूव करना क्यों जरूरी है, क्योंकि हवा क्या होती है, क्या कहते हैं, ये छोटे छोटे पॉकेट बना लेती है, मतलब यहाँ अगर हवा होगी तो इधर स्टीम नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, हवा भारी होती है तो वो उस, उस एरिया में हो जाएगी और स्टीम वहां पे नहीं आएगी, वो हल्की होती तो ऊपर जाएगी, तो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगी। फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है, जो हमारी स्टरलाइज करने के लिए सैचुरेटेड स्टीम की जरूरत होती है। सैचुरेटेड मतलब क्या होती है, उसमें स्टीम ही हो, उसके अलावा कुछ ना हो, और तभी हमें क्या 121 डिग्री सेल्सियस पे 15 मिनट्स के लिए। बट अगर उसमें एयर मिक्सचर होगी तो सैचुरेटेड नहीं होगी, आर्टिकल्स के ऊपर प्रॉपर स्टरलाइजेशन नहीं हो पाएगी, और वो फिर बाद में कंटेमिनेट हमको भी कर सकते हैं और हमारे स्पेसिमन को भी कर सकते हैं। इसलिए एयर को रिमूव करना बहुत जरूरी होता है। सो एयर रिमूव होती है नीचे से, इसलिए इसे क्या कहते हैं डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट। होता क्या है बेसिकली, जैसे स्टीम जाती है तो स्टीम हल्की होती है वो ऊपर जाती है, जहाँ जैसे जैसे ऊपर जाती है वो, और फिर जहाँ जैसी वो किसी सरफेस के ऊपर टच करती है तो फिर वो नीचे एक सर्कुलर मोशन में नीचे आती है, ठीक है। तो ये चलता रहता है ऐसे। तो और एक हमारी प्रेशर गोज होती है जो कि क्या करती है, प्रेशर को मेंटेन करती है कि 121 होना चाहिए, ज्यादा ना हो फट जाएगा। तो ये सब चीजें होती हैं, कॉमन कॉमन चीजें हैं। एक थर्मामीटर होता है जो कि टेम्परेचर बताता है हमको। और क्या होता है, जो हवा होती है वो ग्रेविटी भारी है ना, इसलिए क्या होती है वो नीचे आती है, इसलिए इसको ग्रेविटी डिस्प्लेसमेंट autoclave भी कहते हैं। दूसरा इसी का एक एडवांस टेक्निक होती है वैक्यूम autoclave. इसमें क्या होता है, दो चीजें, वैक्यूम चैम्बर होता है, एक स्टरलाइजेशन चैम्बर। तो जैसे ही पानी उबलता है तो वैक्यूम चैम्बर क्या करता है, एयर को सारा वैक्यूम कर लेता है, मतलब खींच लेता है वहां से। अगर मैं आपको पिछले वाला दिखाऊं तो इसमें ऑटोमेटिकली ड्यू टू ग्रेविटी ये नीचे से निकलती है, बट इसमें with the help of vacuum air को निकाला जाता है, उसके बाद हम अपना स्टरलाइजेशन करते हैं। और डाउनवर्ड में क्या होता है, due to gravity air remove होती है, उसके बाद स्टरलाइजेशन होती है। सो ये कॉमन डिफरेंस है इसमें। Vacuum is used for displacement of air, ये इंपॉर्टेंट चीज है वैक्यूम चैम्बर के बारे में। दूसरा है वर्टिकल autoclave, ठीक है, ये कॉमनली देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, saturated steam for the effective sterilization use करते हैं हम। इफ स्टीम मिक्स और कंटेमिनेट विद एयर, अगर वो मिक्स हो जाए हम कह सकते हैं कि स्टीम प्रॉपर नहीं, उसमें कंटेमिनेशन होगी एयर की, so it will not give effective sterilization, जैसे मैंने आपको पीछे बताया, इसलिए हमें एयर पॉकेट रिमूव करने चाहिए।
होता क्या है, इसमें बेस पे पानी होता है हमारा, इनको कहते हैं, इसको कहते हैं autoclave लेग या बेस, राइट। इस एरिया पे क्या होता है, हमारा पानी होता है और यहाँ पे इलेक्ट्रिक कॉइल्स भी होती हैं जिसकी वजह से पानी उबलता है। इसके अंदर एक बास्केट होती है, वो भी लोहे की होती है, और वो भी क्या होती है, पूरी तरह से उसमें छेद होते हैं। जैसे ये आपको दिख रहा है, ये, ये हमको इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ छेद है। और नीचे जो एक ट्रे लगी होती है, ठीक है, वो भी इसमें भी क्या होता है, जैसे लिखा परफोरेटेड रेस्टेड प्लेट, जिसके ऊपर हम अपनी बास्केट रखते हैं, वो भी इसमें भी छेद होता है, तभी तो यहाँ से जो स्टीम है ऊपर आएगी। बट स्टीम के साथ साथ इसमें क्या होगा, एयर भी ऊपर आएगी, इसलिए इसका जो एयर रिमूवल होता है वो ऊपर होता है, ठीक है। यहाँ से हम एयर को रिमूव करते हैं। जो पहले हम तो मैनुअल करते थे तो उसमें बहुत सारे एरर भी रह जाते थे कई बार कि प्रॉपर एयर रिमूव नहीं हुई या बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ये सब प्रॉब्लम रहती थी। बट आजकल जो ऑटोमेटिक आ रहे हैं उसमें ऑटोमेटिकली ड्यू टू सेंसर वो पता कर लेते हैं कि एयर निकल चुकी है, उसके बाद वो अपने आप बंद हो जाते हैं, ठीक है। और हमारे पे प्रेशर वो गॉज भी होती है जो कि हम बता रहे हैं हमें कितना प्रेशर है, यहाँ से हम इसको ऐसे बंद करते हैं। इसके पार्ट्स में मैं आपको साथ साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारे पास कुछ मीटर्स वगैरह होते हैं, जैसे कंट्रोल पैन कह सकते हैं प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, और अपना देन इंडिकेशन होता है जो कि कॉमन है सब चीज़ में कि लाइट जलती जब तक वो उस लेवल तक ना 121 डिग्री ना पहुंचे, जैसे ही पहुंच जाएंगे तो लाइट बंद हो जाएगी, उसके बाद हमारा टाइमिंग स्टार्ट होती है। सो कंट्रोल पैनल होते हैं जो कि हमको अपने autoclave को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। यहाँ इंडिकेशन वही हमको दिखता है कि कितना है। यहाँ डिस्चार्ज ऐप, अगर हमें पानी बाद में निकालना है तो जैसे यहाँ पे ड्रेन वाल्व, हमें यहाँ से पानी को निकाल भी सकते हैं बहुत टाइम बाद फ्रेश पानी भरने के लिए। स्क्रू होते हैं ऊपर जो यहाँ ये दिखा रहे हैं आपको। सो बेसिकली ये पूरा होता है हमारा autoclave. वर्टिकल autoclave का प्रिंसिपल क्या है, नीचे पानी उबलता है, ऊपर स्टीम जाती है, स्टीम से एयर भी होती है, तो एयर को हम रिमूव कर देते हैं। उसके बाद क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज होता है, प्रेशर इंक्रीज होगा तो टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, जिसकी वजह से हमारे आर्टिकल्स स्टरलाइज हो जाएंगे, राइट। प्रिकॉशन क्या ले सकते हैं, so do not open lid until atmospheric pressure and autoclave pressure become equal. सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमें अपनी लिड को तब तक नहीं खोलना चाहिए जब तक autoclave का प्रेशर और उसके आसपास का प्रेशर इक्वल ना हो जाए। कैसे पता चलेगा, तो हमारी गॉज होती है जो प्रेशर गॉज, जो कि देखने को मिल जाती है हमें, ठीक है, ये ये जीरो पे आ जाएगी, इसका मतलब प्रेशर इक्वल हो चुका है। Then check the water level up to the mark before starting. हमें वाटर लेवल को चेक करना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, पानी नहीं होगा तो रोड ऐसी गर्म होती रहेंगी, खराब हो सकती हैं, ठीक है, डैमेज हो जाएगी, इसलिए हमें वाटर लेवल को देख लेना चाहिए। Then use autoclave bag for infection material, never put directly. जो हमारे जैसे बास्केट के अंदर सीधा ही हमें अपना इन्फेक्शन वेस्ट नहीं डालना चाहिए। एक तो परफोरेटेड है वो, तो वहां से सब लीकेज हो जाएगी। दूसरा क्या होता है कि हमें निकालने में बहुत मुश्किल होने वाली है, इसलिए हम ऑटोक्लेवेबल बैग यूज करते हैं। लिफाफे की तरह होते हैं, अकॉर्डिंग टू उसके कलर कोड होता है, येलो रेड, जिस अकॉर्डिंग हमें डालना है, राइट। सो हम उसको डालते हैं। Do not overload the autoclave. हमें autoclave ऐसे नहीं बहुत सारा सामान पड़ा तो एक ही बार में कर दो स्टरलाइज, नहीं, जितना है खुला खुला रखना उसको, सो दैट क्या हो, एयर सर्कुलेशन के आसपास अच्छी हो स्टीम की, तभी तो स्टरलाइजेशन होगी ना। नहीं तो क्या ऐसे है कि एक ही बार में निकाल दो, कुछ हुआ स्टरलाइज, कुछ नहीं हुआ, फिर वो इन्फेक्शन फैलाएगा। Do not overload the autoclave bag. जो हमारा बैग होता है ऐसा नहीं उसी के अंदर भर दिया, फिर जब हम उसे उठाएँगे नीचे से फट जाएगा, वो सारा इधर उधर गिर जाएगा। तो उसे इतना ही रखो कि जब उसे उठाएँ तो वो इजीली उठ भी जाए, क्योंकि बाद में क्या होता है उसके अंदर थोड़ी भी स्टीम वगैरह भी हो जाती है, पानी सा भी दिखने को मिल जाएगा हमको। इसलिए हमें उसको ज़्यादा भरना नहीं है, थोड़ा थोड़ा भरना है। दो लोड बना सकते, दो लिफाफे डाल सकते हैं ताकि लिफ्ट करने में आसानी हो। Open manually safety valve slowly just to check after the return it to normal position. जो हमारी सेफ्टी वॉल्व होती है, जहाँ से हमारा अगर प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो वहाँ से हल्का हल्का रिलीज होता है, सो दैट कि फट ना जाए हमारा वो autoclave जो। तो थोड़ा थोड़ा जैसे कुकर में सीटी होती है या प्रेशर के लिए तो वो बजने लगती है प्रेशर रिमूव करने के लिए। सो, वो हमें थोड़ी चेक भी कर लेनी चाहिए मैनुअली, ऑटोमेटिक तो होती है बट मैनुअली चेक कर लेनी चाहिए कि भाई फ्री है, ऐसा नहीं बहुत टाइट हो रखी है, वो खुली नहीं रही है। सो ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है ताकि हमें इन फ्यूचर कोई इंसिडेंट्स उनसे बच सकें। Check for any abnormal sounds, उसमें से कोई साउंड तो नहीं आ रही, जैसे हमने autoclave चलाया आवाज़ आ रही मतलब समझ रहे हो इस तरह की, तो ये क्या कर सकता है कि कहीं लीकेज हो रही है या प्रेशर लीक हो रहा है जो हमारा अंदर बन रहा है। चेक फॉर लीकेज, कई बार क्या होता है कि आसपास से पानी बहने लग जाता है, क्योंकि autoclave क्या होता है लोहे का होता है, तो बहुत देर यूज करने के बाद और अननेसेसरी उसकी कभी साफ सफाई की नहीं, उसकी वजह से क्या होता है उसमें लाइम मतलब कि कैल्शियम कार्बोनेट जमा हो जाते हैं, तो वो बाद में क्या करता है लीकेज भी देख, देखने को मिल जाती है। तो इस सब चीज़ों को हम देख लेना चाहिए। Always wear PPE to avoid infection. जब हम स्टरलाइज कर रहे हैं कोई चीज़ तो ऑब्वियस बात है अगर बहुत बड़ी लैब है तो टीबी के सैंपल होंगे या कुछ कोरोना के सैंपल हैं, तो हमें क्या करना है पीपी पहन लेनी चाहिए। जो बंदा है करने जा रहा है उसको एडवाइस कर देना चाहिए कि पीपी पहन लो, क्योंकि बेसिकली कौन करता है, क्लास फोर वगैरह करते हैं, उनको अगर हम इंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे तो वैसे ही कर देंगे, उनको थोड़ी पता है, इसलिए उनको पीपी देनी चाहिए कि इसके थ्रू करो ताकि इन्फेक्शन ना फैले, right. Always pick autoclave bag from the top. जैसे ही हमारा autoclave हुआ उसके बाद हमें तो हमारे जो ऑटोक्लेवेबल बैग होते हैं उनको ऊपर से पकड़ना चाहिए। सो उसको हमेशा ऊपर से पकड़ना चाहिए, क्योंकि नीचे से एक तो गर्म भी होगा और दूसरा क्या हो सकता है अगर उसमें कोई शार्प इंस्ट्रूमेंट वगैरह है वो आपके हाथ में भी लग सकते हैं, तो इसलिए शार्प इंस्ट्रूमेंट भी हमें नहीं डालने चाहिए। कोई नीडल डाल दी या कुछ भी शार्प ब्लेड वगैरह वो डाल दे तुमने कि नहीं चाहिए चलो डिस्कार्ड हो जाएँगे, तो वो हो सकता है किसी को पंचर कर दे और हमारे बैग को फाड़ दे, फिर सारा नीचे गिर जाए। सो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना चाहिए, राइट। दूसरा क्या होता है जो हमारा बार बार गर्म करने की वजह से क्या होता है, जो हमारी कॉइल्स होती है जहाँ पे मतलब पानी के नीचे क्या होती है, अब जैसे रोड गर्म पानी करने की होती है वैसी होती है कॉइल्स, वो बहुत देर बाद क्या होता है कि जो हमारा वाटर होता है हार्ड वाटर, उसमें बहुत सारे केमिकल मिनरल्स वगैरह होते हैं जिसकी वजह से कैल्शियम कार्बोनेट जमा जाता है और वो वाइट कलर की दिखने लगती हैं।
तो इसको रिमूव भी कर सकते हैं हम with the help of acidic water. Acidic water डाल लेंगे, उसके बाद ये रिमूव हो जाएगी, फिर हम डिस्टिल वाटर से इसको वॉश कर सकते हैं। इसलिए प्रेफर किया जाता है कि डिस्टिल वाटर यूज करो इसमें, क्योंकि इसमें कोई मिनरल्स वगैरह नहीं होते। स्टरलाइजेशन कंट्रोल की बात करें तो हमें मंथली हमें स्पोर्ट्स चेक कर लेने चाहिए, और जो हमारी गाइडलाइंस है सीडीसी के अकॉर्डिंग वो तो ये कहती है कि हमको वीकली कर लेना चाहिए। वही तीन तरह के होते हैं हमारे बायोलॉजिकल, देन हमारे केमिकल स्टरलाइजेशन, देन हमारे फिजिकल या फिजिकल को मैकेनिकल भी कहते हैं। इसमें हम क्या यूज करते हैं, स्ट्रिप यूज करते हैं जियोबैसिलस स्टीरोथर्मोफिलस स्पोर्स की। ये आजकल हमको एम्प्यूल्स देखने को मिलने वाले हैं, जैसे नर्सेज यूज नहीं करते दवाई के लिए उसको, तो इस तरह, मैं एक सेकेंड, हाँ, इस तरह के कुछ एम्प्यूल्स हमको देख, देखने को मिलते हैं आजकल, ठीक है। ये इनके पर्पल कलर होता है, बट जैसे ही हम स्टरलाइज करते हैं और इसमें स्पोर्स अगर रह गए तो वो क्या होगा, इस कलर में चेंज हो जाएगा। अगर स्पोर्स में नहीं रहे तो वो पर्पल कलर का ही रहेगा, ठीक है। तो हमें बताता है इंडिकेशन। केमिकल स्टरलाइजेशन में हम ब्राउनिश ट्यूब यूज कर सकते हैं, वही सेम फंडा है कि रेड कलर की होती है, रेड कलर सेंसिटिव होती है किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर में, और फिर उसके बाद ग्रीन कलर में चेंज हो जाएगी। थर्मोकपल्स हम यूज कर सकते हैं, कंडक्टर होते हैं, फिजिकल मैकेनिकल के अंदर आते हैं, जितनी उसमें हीट होगी उसके अकॉर्डिंग वोल्टेज जनरेट होगी। जैसे हीट 121 के आसपास आई, वोल्टेज 121 हमको पता लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसमें एक एक एडिशनल चीज क्या होती है, वो होती है ऑटोक्लेवेबल टेप। ये क्या होता है, ये इसमें इसके ऊपर कोई हमारे पास केमिकल लेवल होता है जो कि चेंज होता है 121 के बाद। बट इसका डिसएडवांटेज क्या है कि 121 अगर दो मिनट के लिए हुआ, एक मिनट के लिए हुआ, तभी कलर चेंज हो जाएगी। ऐसा नहीं हो सकता कि 15 मिनट के बाद ये चेंज होगी। तो एक डिसएडवांटेज है, अगर एक मिनट भी अगर 121 पे पहुंच गया तो ये चेंज कर देगी कलर अपना, हो सकता है एक मिनट के बाद नीचे चल जाए, इसलिए रिलायबल नहीं है। बट रूटीनली हम इसको चेक कर सकते हैं कि 121 पे पहुंचा है। सो ये कुछ हमारे स्टरलाइजेशन कंट्रोल है जिसकी वजह से हम इसको चेक करते हैं, और हम इसको बेसिकली मंथली स्पोर्ट्स को चेक करते हैं, या फिर जैसा भी आपकी हॉस्पिटल की गाइडलाइंस कहती है उस हिसाब से भी इसको चेक कर सकते हैं। और यहाँ होती है हमारी autoclave की वीडियो ख़त्म। आप इसको रिवाइज करो, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, चाहे हॉट एयर ओवन हो या autoclave. और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।